नमस्कार मैं कृति दीर और आप देख रहे हैं हापुर हल चल उतर प्रदेश के जनपद हापुर के बालेका इंतर कॉलेज में मद्दाताओं को देश के मजबूत लोकतंत्र के लिए जागरुक करने के उद्देश्य से एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया आपको बता देए कि देश्वे प्रदेश में 25 दिसंबर को मद्दाता जागरुकता दिवस के रूप में मनाया जाता है जिसके चलते जागरुकता कार्यक्रम का आयोजन आज किया गया इस दोरान वाद विवाद प्रतियोगिता एवं लेखन प्रतियोगिता का आयोजन भी किया गया जिसमें छात्राओं ने लोक्तंत्र में मद्दान की आवश्यक्ता को लेकर अपने अपने विचार प्रकट किये इस मौके पर हमारे संबादाता ने कॉलेज की प्रधान अचारय अर्चना गौतम से बात की आईए जानते हैं इस मौके पर उनका क्या कहना है यह मेन मद्दाता जागुफटा कारिक हम परसूल में जा इस इस पर क्या जारा ह понад में हमारा निबन पठी होगाता है तो इसमें विभीन विदालियों से बचेया हैं जिनों निबन पर्थी होगता में भी प्रियाई किया है और इसने हमारा वार्चा इना रही है जिसमें आप नी भी देखा है तो यह को विवें जो चात्राएं उनकी अखोर्डिंग उनकी परिजनों को क्या संदेश देने का इस कारिकरम के अंतर परियाज कर देश? एक्चुल में ये संदेश इसलिए है कि हमारा जो अधिकांस जो परिवार है वो गाउन से बिलोंग करता है कि न मतदान देना हमारे लिए कितना आवश्चक है इसलिए ये बच्चे 18 साल के अभी नहीं हुए लेकिन हम इन बच्चों के द्वारा इनके पैरेंट्स को ये संय ऐव वह र मंती ब आके ति हम हम एक रवार को मारा जाते हैं नहीं करना जानते हैं तो इस वाजे से इस प्रोगराम के अक जो मिशन है जिससे कि बच्चे हैं बच्चे ही देश का भविष्य होते हैं और बच्चे अपनी परीवार को अपने जो गाउं के लोग हैं शेहरो के लोग हैं आसपास की जो लोग है उन सब को जागरू कर सके मिरन शिरी मती बीनु जैन एड़ोकेट जैन्सा आज यहां इसकूल में आप हैं मतदाता जागरूता कारेकर चलगा है क्या कहना है यह अपना जो मतदान का अधिकार है मैं सोचती है इससे बड़ा अधिकार कोई नहीं है क्योंकि हमें इस बात का एहसास कराता है कि हमारी इस विशह पे वो लोग अपने विचार हमें सुना रहे हैं मैं समस्तियों कि वो और अधिक जागरूख होंगे अपने आसपडोस को अपने आने वाली संतती को और अपने जो परिवार जन है जो अभी मतदान करने का अधिकार रखते हैं उनको ज्यादा सतर्क बना सकेंगे उनके दिमाग में इस बात की वैल्यू होगी कि हमें अगर अपना देश उन्नत बनाना है विकाशील बनाना है विक्सित करना है तो वो बहुत अच्छी भूमी का इसमें दे सकते हैं अच्छा आज एक बात पूतना चांगा आप एड़ोकेट भी हैं आज जो सत्ता चल करते है वो कि, बने कि अज़स चाहेंगे महें जोगतंत की हत्य तो करना है जब विकाश होता है तोड़ी हल चलता होती इसी को समझ में कैसे आता है वो बढ़ी हुन विकाश तो कुड़ा países सरकार के समय में पहली बार पाँना एड़ीसों को मीडिया के सुआते हो, क्या यह रहा है कि हर व्यक्ति अपनी मन्वानी पर उत्राओं सम्यधानिक व्यवस्था को चर्माराते हुए देखना चाहता है चाहिए यही कहानी हो अदर्वाइज ऐसी कोई भी जबुरत ना थी ना कभी होगी पविश्य में अगर सब लोग अपने अपने कर्दव्य को पहचान कोई स्थिती ऐसी बनी नए ही सकती कि सी इस तरे की स्थिती सामीड वे लोगों के सामने हो कि बहुत बड़ा धिरबाग्या है मेरे जाब से जो आज स्थिति सहम आ परना पार यह आज प्यों कि बहन करके समझ रहें कि हम अपने देश की मैल कहती हूं किसे बुरी स्थिती हो नहीं सकते आप किस इसको विकास किसको समझ रहे हैं पश्टिम की तरफ आप दौड रहे हैं यह विकास हैं यह विकास हो ही नहीं सकता हमें अपने भारतिय संस्कार संस्कृति जब तक हम उसका आधर करेंगे अविश्कन संजहेंगे कोई भी इस्त्रीं कि देश के लिएम प्रशन 치न कोई अज्च आप आ ले क्म लेखे में आप देश का व्हाइब मुझा चैनल क कर दो केंद से बारचा ready के लिए जुड़े रहिए हाप और हल चल के साथ